नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। तो मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की वीडियो बनाने वाला हूँ कि फर्स्ट ईयर में आप कैसे खुद को एनरोल कर सकते हो HPU में। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप ये घर से खुद बैठे बैठे कर सकते हो, लेकिन शर्त है कि आपको थोड़ा फास्ट करना होगा टाइम के यहाँ पे थोड़ा उसमें सेशन एक्सपायर हो जाता है अगर आप काफ़ी टाइम लगाते हो। ऐसे कुछ नहीं, आप लगभग दस बीस मिनट लगा सकते हो, इसमें कुछ बात बड़ी बात नहीं है। तो मैं आपको बता दूँ कि डॉक्यूमेंट बता दूँ पहले, आधार टेंथ प्लस टू और जो आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट है, और इसको आपने स्कैन करके अच्छे से रख लेना है। इसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है कि आपको कैसे स्कैन करना है। इसके साथ मैं आपको और बता दूं कि मैं जैसे फोकस करता रहता हूं ईमेल पे, तो आपको अपनी जीमेल याद रखनी है, पापा वगैरह का नाम तो आपको चल भर ही लेंगे, आधार कार्ड वगैरह एड्रेस आएगा इसमें। तो मैं आपको वीडियो स्टार्ट करता हूं। आपको करना क्या है, क्रोम पे चले जाना है। क्रोम पे आप किसी भी उसमें चले जाओ जो भी आपके पास ब्राउजर है, और यहाँ पे आपको HPU लिखना है। HPU में आपको पूरा प्रोसेस बता देता हूँ। वैसे तो आप R M E H P U Shimla पे भी जा सकते हो, बट मैं आपको पूरा प्रोसेस बता ही देता हूँ। आप डेस्कटॉप भी कर सकते हो, थ्री डॉट से मैं आपको फटाफट समझा देता हूँ कैसे करना है। Himachal Pradesh university first page पे आपको क्लिक करना है। आप चाहो तो मोबाइल व्यू में भी कर सकते हो, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, देखने में आसान हो जाता है डेस्कटॉप व्यू में। आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे ऑनलाइन एप्लीकेशन पे आना है। आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है, आपको अभी नहीं HPU के बारे में इतना पता, तो इनकी साइट में ऐसा ही चलता है हमेशा के लिए, ध्यान रखें। तो अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट आपने सेलेक्ट कर लीजिए। मैं अंडर ग्रेजुएट सेलेक्ट कर लेता हूं क्योंकि आपका यूजी सिस्टम है, एनुअल है। यहाँ पे सेमेस्टर लिखा हुआ आपको फर्स्ट लिंक यहाँ पे ही दिख जाएगा। याद रखिए ये वेबसाइट आपको जब तक आप HPU से कुछ भी कोर्स कर रहे हो हमेशा काम आएगी, तो आप HPU की साइट को ध्यान रखें। अभी फिलहाल हम फर्स्ट लिंक पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर सेमेस्टर बाईस तेईस। हालांकि आपका एनुअल सिस्टम है पर परंतु फिर भी आपको यहाँ पे सेमेस्टर पे ही क्लिक करना है क्योंकि आगे आपको एनुअल का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं छेड़ना है, आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। नीचे click here for U G registration यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, न्यू पोर्टल फॉर सेशन दो हज़ार बाईस तेईस, आपको इस पे ही क्लिक करना है क्योंकि आपको आईडी पासवर्ड अभी नहीं मिला है। इस तरह का इनका जो इंटरफेस है ये इन्होंने काफी सुधार दिया है, वेबसाइट पहले इतनी अच्छी नहीं हुआ करती थी। आपको फर्स्ट पे क्लिक करना है फ्रेश RME पे, जो पहला ही ऑप्शन है, और आपको स्क्रॉल डाउन करना है नीचे, ऊपर आपको सेमेस्टर दिख जाएंगे, नीचे आपको एनुअल सिस्टम दिख जाएगा। तो आप B A B S C B com जिसमें भी हो, आपको यहाँ पे एनुअल दिख रहा है। आप एक नंबर पे एनुअल बी ए पे मैं करने वाला हूँ दो हज़ार बाईस तेईस। डेट भी देख लीजिए अठारह बाईस दो हज़ार बाईस लास्ट जो इस अठारह बारह दो हज़ार बाईस है लास्ट डेट इसकी जो सबमिशन की। तो आपको click here for R M E registration form पे क्लिक करना है। यहाँ से आपके पास RME फॉर्म खुल जाएगा, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे बी ए एनुअल आपको खुद हो जाएगा सिलेक्ट क्योंकि आपने पहले से सिलेक्ट किया है। इस फॉर्म की मैं कुछ खासियत बता दूं, अगर आपने इसमें एक बार फीस सबमिट कर दिया, फॉर्म सबमिट कर दिया लास्ट में, तो आप इसको बदल नहीं सकते, जो आपकी डिटेल है वो ऐसी रहेगी, फिर आप कॉलेज से ही बदल सकते हैं इसको, टीचर्स जो है वो बदल देते हैं। फिर उसके बाद मैं बता दूं इसमें एक और चीज़ है, जिसमें ये आप स्टार देख रहे हैं, इसको बोलते हैं एस्ट्रिक। इस ये होता है मैंडेटरी फील्ड, आपको ये भरनी ही भरनी है चाहे कुछ हो जाए, अदरवाइज आपका ये सबमिट नहीं होगा। अगर आपने कुछ गलत भी भरा है तो भी ये ऑटोमेटिक उस पर आपको खींच के ले आएगा। जैसे कोर्स वन है, मैं बता दूं फर्स्ट ईयर में मेजर माइनर नहीं होता है, लेकिन फिर भी अगर आप जो सेकंड ईयर में मेजर रखने वाले हो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होता है। तो जैसे मैं यहाँ पे हिस्ट्री सेलेक्ट कर लेता हूँ मेजर, और जो माइनर है हमारा वो रहता है पॉलिटिकल साइंस। मतलब मैं किसी और का भर रहा हूँ तो वो उसका जो है मैं वही उस हिसाब से भरूंगा। जो कैपेसिटी है आपको रेगुलर भरनी है, सबको एक ही ऑप्शन आएगा। डिस्ट्रिक्ट है जो आपका सोलन, जो भी आप भर सकते हो आपका जो डिस्ट्रिक्ट होता है, और आपको अपना कॉलेज सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना नेम डालना है कैन, और आपको वही नाम हिंदी में डालना है, आपका mother name, mother name Hindi में, father name, father name Hindi में, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है आपको, इस पे कैलेंडर पे क्लिक करना है, और आपको दो हज़ार चार के लिए जंप करना है तो आप दो हज़ार बाईस पे ऊपर यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे दो हज़ार बाईस के नीचे एरो बना है, इस पे आप क्लिक करिए और यहाँ से अपना दो हज़ार चार, दो हज़ार पाँच जो भी है आप वहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। मैं दो हज़ार चार सेलेक्ट किया। फिर जैसे कि आपको मंथ सेलेक्ट करना है, दिसंबर पे क्लिक किया, नवंबर, और जो भी आपकी तारीख है आपको उस पर क्लिक करना है, आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। नेशनलिटी इंडियन है तो आप इंडियन पे रखो, जेंडर है जो आपका जेंडर है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आधार नंबर डालिए, यहाँ पे मीडियम आपका हिंदी है, अगर इंग्लिश है किसी का इंग्लिश रखिए। कैटेगरी आपकी जनरल एस सी जो भी आप वो रखिए, और हैंडीकैप है आप या नहीं आप वो बताइए, यहाँ पे नो, अदरवाइज अगर है आप तो यस कर दीजिए। यहाँ पे क्लास रोल नंबर जो आपको कॉलेज में मिलता है क्लास रोल नंबर, Already register registered in H P U, तो इसको नो करना है क्योंकि आप फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन कर रहे हो। इसके बाद यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। Last qualifying exam for class course, तो ये आपको एचपी बोर्ड करना है। अगर आप अदर बोर्ड से किया था आपने प्लस टू तो वहाँ से करना है, यहाँ पे आपको प्लस टू लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस टू ऑलरेडी आया है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैंडिडेट मोबाइल नंबर भरना है और यहाँ पे आपको मदर फादर का मोबाइल नंबर भरना है। ये आपको मैंडेटरी नहीं है पर आप भर सकते हो। आपको अपनी ईमेल भरनी है, ये जरूरी होती है क्योंकि आपको जो सारी चीज़ें वो आपको यहाँ पे ही देखने को मिल जाएगी। टेंथ मार्कशीट का सीरियल नंबर भरना है, टेंथ रोल नंबर भरना है और टेंथ पासिंग ईयर भरना है आपको, जैसे कि दो हज़ार बीस है, सबका दो हज़ार बीस ही है, तो आपको यहाँ से ये भरना है। अगर किसी का कभी और पहले भी टेंथ का एग्जाम हो चुके हैं तो आप वहाँ से, और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर दोगे जैसे ही आप, उसके बाद नेक्स्ट करना है। सबमिट से क्या होगा कि सेव हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि जो tenth marksheet serial number है वो कहाँ होता है। जैसे कि टेंथ की मार्कशीट है, यहाँ पे सीरियल नंबर लिखा होता है, यहाँ पे बीस slash C double zero one slash zero six seven three seven nine इस तरह का आपका सीरियल नंबर होता है, तो आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं वहाँ पे, ये आपका वहाँ पे सीरियल नंबर होता है। तो जैसे आप इसको भर देते हो सारी यहाँ पे सबमिट आपको कर देना है। जैसे ही सबमिट हो जाता है वेट करने को बोलता है और नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो उसके बाद आपके पास खुलेगा यहाँ पे दूसरा पेज। आपको वैसे ये सब कुछ जल्दी जल्दी करना है, मैं आपको पहले दिखा रहा हूँ, आपको लिख लेना है कि आपको क्या क्या जानकारी चाहिए, आप इसको पहले लिख के रख लीजिए। फिर आपको यहाँ पे एड्रेस डालना है, तो एड्रेस भी आपको अच्छे से डालना है इस तरह से, जो आपके जो कैपिटल लेटर है उसको कैपिटल में डालना है और जो जैसा आपका एड्रेस है वैसे उसको सेम डालना है, कॉमा और फुल स्टॉप का ध्यान रखिए। स्टेट यहाँ पे आपको हिमाचल प्रदेश डालना है, जो भी आपका स्टेट है वैसे आप वैसे भर सकते हैं। सोलन है यहाँ पे और पिन कोड है सत्रह बत्तीस पंद्रह, तो मैक्सिमम का सेम ही रहता है। और आपको क्रॉसपॉन्डेंस एड्रेस पे क्लिक कर देना है, दोनों सेम ही हो जाएंगे, इसको भी आपने अपडेट करना है। Address information has been updated successfully आ गया लिख के, और ओके करना है। उसके बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। इतना आसान चीज़ है, आपको थर्ड स्टेप में पहुंच चुके हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देने वाली चीज़ है। यहाँ पे मैं बता दूं आपको कि डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। यहाँ पे आपको फोटो, सिग्नेचर, सिग्नेचर आपको ब्लैंक उस पर करना है, बैंक पेपर ब्लैंक पेपर पे और ब्लू पेन से करना है। यहाँ पे आपको टेंथ की मार्कशीट और जो भी आपके यहाँ पे रिक्वायरमेंट है डॉक्यूमेंट फोटो अपलोडेड करनी है। यहाँ पे इसमें साइज भी लिखा होता है कि मोर देन सौ के बी से ऊपर की होनी चाहिए और फॉर्मेट भी लिखे होते हैं J P G, J P E G, B M P and P N G. तो मतलब ये फॉर्मेट होते हैं जिसमें फोटोज होती है, तो उसमें आपको ये इसमें करना है। और यहाँ पे आपको प्लस टू का जो ब्यौरा है यहाँ पे आपको वो देना पड़ता है, exam roll number, update document, last last qualification वगैरह है। तो आपको ये सारी चीज़ें भरनी होती है क्योंकि यहाँ से आपकी आइडेंटिटी बनती है। आपको अपनी पासपोर्ट साइज की फोटो बना लेनी है एक सीधी जैसी, उसके बाद सिग्नेचर की और टेंथ मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करनी है। तो नेम ऑफ बोर्ड यूनिवर्सिटी जो यहाँ पे एचपी बोर्ड लिख देना है आपको, मैं लिख लेता हूँ फिर आपको बताता हूँ। मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पे लास्ट पासिंग ईयर डालना है आपको, यहाँ पे टोटल मार्क्स डालने हैं और यहाँ पे यहाँ पे लिखा भी है परसेंटेज, तो इक्यानवे पॉइंट दो जो भी आपकी परसेंटेज है वो डालनी है। यहाँ पे एग्जाम रोल नंबर डालना है, प्लस टू का डालना है, ध्यान रहे, और यहाँ पे उसका जो फाइल है उसको अपलोड कर देना है। उसके बाद मैं नीचे दिखा दूँ आपको फोटो अपलोडेड और सिग्नेचर, सिग्नेचर अपलोडेड पे क्लिक करना है, चूज फाइल और फाइल पे आपको परमिशन मांगेगा फर्स्ट टाइम पे, तो आपने दे देनी है। यहाँ पे सिग्नेचर पे आपको क्लिक करना है, आप चाहो तो सिग्नेचर को रीनेम करके रख सकते हो। यहाँ पे हुआ नहीं, एक बार फिर आपको करना है, जैसे कि यहाँ पे इस तरह से, और सिग्नेचर अपलोड करना है। देखिए ये हो गया है, तो यहाँ पे उस फाइल का नाम भी आ जाता है। तो आप देख सकते हैं जैसे आप फाइल अपलोड करोगे आपको यहाँ पे फोटो नीचे आपको सिग्नेचर देखने को मिल जाएगा। नीचे आपको सेव कर देना है। जैसे आप सेव करोगे तो थोड़ा टाइम लेगा और उसके बाद यहाँ पे बोलेगा फोटो साइज एक सौ दस K B, it should not be more than सौ के बी। तो यहाँ पे इसका जो आपको फोटो साइज है वो भी आपको ध्यान रखना है, फोटो साइज एक सौ दस के बी, तो आपको इसको कॉम्प्रेस करना होगा।
क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड, तो मतलब आपने जो जो फील्ड इसमें नहीं भरी होती है आपको बता देता है कि आपने ये नहीं भरी है, तो आपको फिर से वो सारी चीज़ें भरनी होती है। तो आपको फोटो कंप्रेसर का यूज़ करना ही पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, तो मैं अपने हिसाब से कर लूँगा, आप भी अपने हिसाब से कर लेना, नहीं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। तो इसमें टाइम लगता है। डॉक्यूमेंट सेव सक्सेसफुली, आपको सौ के बी के ही सारे डॉक्यूमेंट बनवाने हैं या इससे कम के, और होने भी क्लियर चाहिए ताकि आपको यहाँ पे देख सके। तो यहाँ पे आपका ये हो गया है, आप इसको नेक्स्ट कर सकते हैं। आप चाहो तो प्रीवियस पर जो आपने डिटेल भरी है उसको भी जाके चेक कर सकते हो, या फिर यहाँ पे जो आपने मार्कशीट अपलोड की है उसको भी यहाँ पे व्यू कर सकते हो। तो हम नेक्स्ट कर देते हैं। अब ये डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे हमारी खत्म हो चुकी है। इसके बाद जो हमारा फोर्थ स्टेप है, यहाँ पे आपको इसके पूरी डिटेल मिल जाएगी देखने को। आप यहाँ से चेक कर सकते हो कि आपका क्या है, और यहाँ पे आपको टिक करना है और यहाँ से सेव एंड मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो वैसे ही आपका जो यहाँ पे पेमेंट जैसे ही आप करोगे वैसे ही आपको वहाँ पे आपको आईडी पासवर्ड मिलेगा, आपको उसका स्क्रीनशॉट ले लेना है, जो भी आप कर सकते हैं। उसकी एक मेल भी आएगी आपको नंबर पे, आपको ऐसे ओ टी पी टाइप का भी आएगा, और वहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका पासवर्ड होगी और आपको रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगी। मैं आपको दिखा दूँ पे, पेमेंट का जो इस तरह का इंटरफेस है, आपको यहाँ पे एस बी आई से ही हो सकती है शायद, और यहाँ पे कंटिन्यू टू पेमेंट करना है और उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। आप कहीं भी जाओ आपको वहाँ से भी ऐसा कर देंगे, आप घर से भी कर सकते हो। तो इस तरह से आप रजिस्ट्रेशन घर में खुद आराम से कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.